राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Hamara Rasoi Ghar में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको कढ़ी बनाने का एकदम आसान तरीका बताऊंगी। आपको कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। तो उसके लिए आपको वीडियो को बिना स्किप किए देखना होगा। वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हम कढ़ी बनाते समय क्या गलतियां करते हैं जिससे हमारी कढ़ी जो है वो फट जाती है। और इसके साथ साथ मैं आपको एक स्पेशल तड़का भी बताऊंगी जिससे कि हमारी सिंपल सी कढ़ी भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। कढ़ी बनाने के लिए मैंने ले लिया है दही। ये मठा नहीं है, दही है। अगर आप चाहें तो मठा भी ले सकते हैं। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। फ्रेंड्स, दही को आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपका दही खट्टा है तो थोड़ा कम ही डालें, अगर आपका दही खट्टा नहीं है तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दही का चौथाई हिस्सा बेसन लिया है क्योंकि मेरा दही जो है वो ज़्यादा खट्टा नहीं है। बेसन में मैंने डाल दी है थोड़ी सी हींग, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक। इसमें हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते जाना है और इसको फेंटते जाना है। फ्रेंड्स, इसमें हमें एकदम से पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये सारा बेसन ख़राब हो जाएगा, हमें पता नहीं लगेगा कि हमें कितना गाढ़ा बैटर चाहिए है। इसमें हमें बिल्कुल भी सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, बस आप इसको फेंटते जाइए और इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख दीजिए, ये अपने आप से फूल जाएगा। बेसन को मैंने अच्छे से फेंट लिया है और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, इस तरह से हमें रखनी है। एक रिबन टाइप का बनना चाहिए, जब हम इसको ऐसे उठाते हैं ऊपर को तो एक रिबन टाइप का बनना चाहिए। ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है। बेसन हमारा रेडी हो चुका है और तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। और अब इसी स्टेज पे मैं इसमें पकौड़े तल लेती हूँ। पकौड़ों को तलते समय हमें गैस का फ्लेम थोड़ा हाई कर देना है, नहीं तो जो पकौड़े हैं हमारे वो अच्छे से फूलेंगे नहीं और कढ़ी में अगर पकौड़े फूलते नहीं हैं तो फिर वो कढ़ी बेकार लगती है। पकौड़े हाफ फ्राई हो जाने के बाद हमें गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है। फ्रेंड्स, पकौड़े जो है वो मुझसे गोल गोल नहीं बनते, तो इस चीज़ को आप इग्नोर कीजिएगा और आप ध्यान दीजिएगा कढ़ी पे और कढ़ी के टेस्ट पे। इसी तरह से मैंने सारे पकौड़ों को तल लिया है और अब हमें लेना है एक बड़ा सा भगोना या कढ़ाई, जो कुछ भी आप लेना चाहें। उसमें मैंने दही डाल दिया है। दही को मैंने पहले से ही फेंट लिया था और अब मैंने जो बेसन घोल के रखा था अब मैं वो इसमें ऐड कर दूँगी। बेसन को हमें घोल बना के ही डालना है, नहीं तो कढ़ी में लम्स पड़ जाएंगे। इसको भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ और इसमें अब मैं पानी ऐड कर दूँगी।
इसमें मैंने पानी डाल दिया है और अब हमें डालना है इसमें एक चम्मच भर के हल्दी। हल्दी का कलर पहले नहीं दिखेगा, आप ये मत सोचिएगा कि हल्दी कम है। जब हम इसको गैस पे चढ़ाएंगे और इसमें उबाल आएगा तो हल्दी अपने आप कलर छोड़ने लगेगी। और इसमें मैंने डाल दी है थोड़ी सी बारीक पिसी हुई लाल मिर्च और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। पानी जो है वो हमें अपने हिसाब से डालना है, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा पतला हो जाएगा तो हमें पकाने में प्रॉब्लम आएगी और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो पकने से पहले ही वो गाढ़ी हो जाएगी। तो इसलिए पानी जो है वो हमें बहुत ही हिसाब से डालना है। डिपेंड करता है आपके दही के ऊपर कि आपका दही कितना गाढ़ा है। इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इस भगोने को गैस पे रख देती हूँ और इसको हमें कंटिन्यू चलाते रहना है जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। आप देख सकते हैं कढ़ी में जैसे जैसे उबाल आता जा रहा है वैसे वैसे ही हल्दी अपना कलर छोड़ रही है। आप अगर इसको कंटिन्यू चलाएंगे नहीं तो कढ़ी हमारी जो है वो फट जाएगी। तो जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता है तब तक हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। बस अब थोड़ा ही समय लगेगा, इसमें उबाल आ जाएगा। कढ़ी में हमारी उबाल आ चुका है और अब इसी स्टेज पे मैं इसमें डाल दूंगी नमक। मैंने इसमें नमक डाल दिया है और अब मैं गैस का फ्लेम कर दूंगी लो टू मीडियम और इसको धीमी आंच में पकने देती हूँ। कढ़ी जो है वो अब अच्छे से पक चुकी है और अब इसी स्टेज पे मैं इसमें डाल दूंगी पकौड़े। थोड़ी सी वो पतली लग रही है बट मैं इसमें जब पकौड़े डालूंगी तो जो इसका पानी है वो पकौड़े सोख लेंगे तो कढ़ी जो हमारी है वो बिल्कुल एकदम परफेक्ट हो जाएगी। तो मैंने इसमें पकौड़े डाल दिए हैं और अब मैं इसको हाई फ्लेम पे पका लेती हूँ। पकौड़े डालने के बाद मैं इसको पाँच मिनट तक पका लूँगी ताकि जो हमारे पकौड़े हैं वो सॉफ्ट हो जाएं। तो कढ़ी को हम पकने देते हैं, तब तक हम अपने तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने ले लिया है बारीक कटे हुए लहसुन, करी पत्ता, हींग, थोड़ा सा खड़ा धनिया, दो सूखी लाल मिर्च। आप चाहें तो लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। कढ़ी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है और अब हम गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ और तड़का लगाते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने ले लिया है तड़का पैन और अब मैं इसमें डालूंगी सरसों का तेल।
तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और अब मैं इसमें सारी चीज़ें डाल दूँगी। जो भी चीज़ें मैंने तड़के के लिए रखी थी, करी पत्ता, लहसुन, खड़ा धनिया, सूखी लाल मिर्च, हींग, सब मैंने इसमें डाल दिया है। और अब इसको गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसको फ्राई करूँगी। तो तड़का हमारा रेडी हो चुका है और अब मैं कढ़ी में तड़का लगा देती हूँ। कढ़ी में मैंने तड़का लगा दिया है और अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारी kadhi kyu phat jati hai, हम क्या ऐसी गलती करते हैं जिससे हमारी कढ़ी जो है वो फट जाती है। हम क्या करते हैं, जब कढ़ी को बनाने के लिए रखते हैं तो उसमें साथ में ही नमक डाल देते हैं, इस वजह से कढ़ी हमारी जो है वो फट जाती है। तो हमें क्या करना है, कढ़ी में नमक तब डालना है जब कढ़ी में उबाल आ जाती है। उबाल आ जाने के बाद आप कढ़ी में नमक डालेंगे तो कढ़ी कढ़ी हमारी कभी नहीं फटेगी। और दूसरा हम क्या करते हैं कि कढ़ी हम बनाने के लिए रख देते हैं तो उसको हम बराबर चलाते नहीं हैं। कढ़ी बनाने के लिए जो हम रखते हैं तो जब तक कि उसमें उबाल ना आ जाए तब तक हमें कंटिन्यू उसे चलाते रहना है। उबाल आ जाने के बाद आप उसे छोड़ सकते हैं, पर जब तक उबाल नहीं आ जाता है तब तक आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। तो यही वो गलतियां हैं जो हम करते हैं जिससे हमारी कढ़ी फट जाती है। तो आप मेरी बताई हुई इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपकी कढ़ी जो है वो कभी नहीं फटेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।